हेलो डियर फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं गर्मियों में सबको पसंद आने वाली cafe style cold coffee, जो कि इतनी रिच, फ्रॉदी और टेस्टी बनेगी कि आप कैफ़े में कॉफ़ी पीना भूल जाएंगे और घर पर ही बनाना पसंद करेंगे, क्योंकि ये बहुत ही आसान तरीके से मैं घर पर बताने जा रही हूँ, जो कि मिनटों में तैयार होगी, वो भी बिना किसी क्रीम के या दूध पाउडर के। जी हाँ फ्रेंड्स, कैफ़े में जो कॉफ़ी बनाई जाती है उसमें क्रीम या दूध पाउडर ऐड नहीं किया जाता। कुछ ऐसे बस टिप्स होते हैं जिनके कारण से वो बहुत रिच और फ्रॉदी बनती है। तो चलिए फिर देर किस बात की है, जल्दी से हम स्टार्ट करते हैं। मैं हूं एकता और आप देख रहे हैं lookontocookon। सबसे पहले हम बनाएंगे रेगुलर कॉफ़ी, लेकिन उसके लिए सबसे पहले हम ग्लास को रेडी कर लेते हैं। ग्लास को रेडी करने के लिए यहाँ पर मैं ले रही हूँ हर्शीज़ की चॉकलेट सिरप। आप चॉकलेट पाउडर को भी मेल्ट करके यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले ग्लास को हम थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे फ्रिज में और उसके बाद चॉकलेट सिरप को इस तरीके से हम इसमें ड्रॉप ड्रॉप करके डाल लेते हैं। अगर आप किसी और तरीके से इसे गार्निश करना चाहते हैं तो ज़रूर कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरीके से ग्लास को रेडी कर कर हम फ्रिज में रख देते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर कॉफ़ी का मिक्सचर रेडी कर लेते हैं, जिसके लिए यहाँ पर मैंने ली है रेगुलर चम्मच से तीन चम्मच कॉफ़ी पाउडर। ये इंस्टेंट कॉफ़ी है, नेस्ले की कॉफ़ी यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ। इसके बाद हम इसमें ले लेते हैं पाँच चम्मच शक्कर की। कोल्ड कॉफ़ी में शक्कर कम ही अच्छी लगती है, अगर आप ज़्यादा पसंद करते हैं तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। अब हम इन दोनों को अच्छी तरह ब्लेंड कर लेते हैं ताकि एक पाउडर फॉर्म में आ जाए। उसके बाद हम इसमें डालेंगे आइस क्यूब्स और इसे फिर से हम एक से डेढ़ मिनट के लिए ब्लेंड कर लेते हैं। एक से डेढ़ मिनट ब्लेंड करने पर आपको इस तरह का लुक मिल जाएगा। ये देखिए, जब तक इस तरह की कॉफ़ी ना मिल जाए तब तक आप इसे ब्लेंड करिए। अगर फिर भी आपके मिक्सर ग्राइंडर में इस तरह से ब्लेंड नहीं होती है तो आप थोड़ा सा इसे हाथ से या फिर बीटर से इसे बीट कर लीजिए। ये प्रोसेस बहुत ज़रूरी है क्रीमी कॉफ़ी बनाने के लिए, इसलिए आप इसमें बहुत ध्यान दें। तो चलिए अब हम वो ग्लास ले लेते हैं जिसे हमने गार्निश कर कर फ्रिज में रखा था। अब इस ग्लास में सबसे पहले हम डाल लेते हैं तीन से चार आइस क्यूब्स। इससे ज़्यादा आइस क्यूब्स हमें यहाँ पर नहीं डालना है, तीन से चार आइस क्यूब्स बहुत हैं। और उसके बाद हम इसमें डाल लेते हैं कॉफ़ी मिक्सचर जो हमने रेडी कर कर रखा था। एक गिलास कॉफ़ी के लिए दो चम्मच सफिशिएंट है, छोटी चम्मच। उसके बाद हम इसमें डाल लेते हैं चिल्ड मिल्क। यहाँ पर आपको बहुत ध्यान देना है कि आपको जब भी कोल्ड कॉफ़ी बनानी है तो बिल्कुल ठंडा दूध लेना है, थोड़ा सा भी कुनकुना दूध नहीं लेना है। अगर ठंडा दूध नहीं है तो उसे कुछ टाइम के लिए फ्रीजर में रख दीजिए, वो बिल्कुल चिल्ड हो जाएगा। तो लीजिए, बन गई हमारी बिल्कुल झागदार, रिच और क्रीमी कॉफ़ी, बिल्कुल cafe style कॉफ़ी। यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये बहुत लाजवाब है। अगर आप एक बार इसे ट्राई करेंगे तो वाकई में कैफ़े जाना भूल जाएंगे, हमेशा घर की ही कॉफ़ी पियेंगे।
इसे हम थोड़ा सा और गार्निश कर लेते हैं। थोड़ा सा हम डाल देते हैं ऊपर से कोकोआ पाउडर, उसे थोड़ा सा शेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसे मैंने ब्लेंड भी नहीं किया है, उसके बाद भी ये कितनी creamy और कितनी फ्रॉदी बनी है। अब थोड़ा सा इसे हम और गार्निश करेंगे चॉकलेट के शेड्स डालकर, या जैसी आपकी इच्छा हो आप इसे गार्निश कर सकते हैं। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, बन गई हमारी creamy रिच बिल्कुल कैफ़े वाली टेस्ट वाली कॉफ़ी। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करें, मेरी गारंटी है कि जब आप इसे पिएंगे तो कैफ़े की कॉफ़ी पीना भूल जाएंगे, वो आपको अच्छी नहीं लगेगी। लेकिन इससे पहले दो कॉफ़ी और देख लीजिए जो कि अलग-अलग तरीके से बनाई गई है। सेकेंड नंबर पर हम बनाने जा रहे हैं icecream cold coffee. इसके लिए सबसे पहले हम ग्लास को गार्निश कर लेते हैं, जिसके लिए कुछ ड्रॉप्स मैंने ग्लास में डाल ली है और इस तरीके से स्पून से उसे स्प्रेड करते जाएंगे। ये जो मैं अलग-अलग तरह की कॉफ़ी बता रही हूँ फ्रेंड्स, ये मार्केट में बहुत महंगी मिलती है, जबकि घर में ये थोड़े से पैसों से रेडी हो जाती है और बिल्कुल प्योर चीज़ें होती हैं। इसलिए मेरी तो सलाह यही है फ्रेंड्स कि जब भी आपका कोल्ड कॉफ़ी पीने का मन करे तो घर पर बनाएं और आराम से इंजॉय करें। इस कॉफ़ी को बनाने के लिए हम एक ब्लेंडर जार लेंगे, जिसमें हम डालते तीन से चार आइस क्यूब्स और उसके बाद जो हमने कॉफ़ी का मिक्सचर रेडी कर कर रखा था वो इसमें दो चम्मच डाल लेते हैं। वही सेम छोटी चम्मच हमें यूज़ करनी है एक ग्लास कॉफ़ी बनाने के लिए। इसके बाद हम यहाँ पे थोड़ी सी वनीला आइसक्रीम ऐड करेंगे। अगर आप चाहें तो चॉकलेट आइसक्रीम भी यूज़ कर सकते हैं। और अब हम डालेंगे बिल्कुल ठंडा दूध। जैसा कि मैंने पहले आपसे बताया है कि दूध बिल्कुल ठंडा होना चाहिए, तभी कोल्ड कॉफ़ी में वो टेस्ट आएगा। इसलिए जब भी आप यूज़ करें बिल्कुल ठंडा दूध यूज़ करें। अब इस जार को बंद करके इसे कुछ सेकंड के लिए हम ब्लेंड कर लेते हैं। इसी तरह कुछ कुछ सेकंड के लिए हमें इसे तीन से चार बार ब्लेंड करना है और हमारी कॉफ़ी बिल्कुल रेडी हो जाती है। ये लीजिए, हमारी कॉफ़ी बिल्कुल रेडी है। हम इसे ग्लास में डाल लेते हैं। गर्मियों में इस तरह की कॉफ़ी आप ज़रूर बनाएं, क्योंकि इससे आपके शरीर को अंदर तक ठंडक मिलती है और हम रिफ़्रेश हो जाते हैं। मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स, ये कॉफ़ी कितनी टेस्टी बनी है। आप देख सकते हैं बहुत ही झागदार, बहुत रिच लग रही है। इसे हम थोड़ा सा और गार्निश करते हैं चॉकलेट सिरप से और कोकोआ पाउडर से। ये लीजिए, बिल्कुल रेडी है हमारी आइसक्रीम कोल्ड कॉफ़ी। आप इंजॉय करिए, तब तक हम तीसरी कॉफ़ी आपको बताते हैं। इस कॉफ़ी का नाम है Oreo cold coffee. हम सभी जानते हैं कि ओरियो बिस्किट बच्चों की फेवरेट होती है, इसलिए इससे बनी कॉफ़ी भी बच्चों की फेवरेट होती है। तो चलिए सबसे पहले हम ग्लास रेडी कर लेते हैं। चॉकलेट सिरप को मैंने ग्लास को राउंड राउंड घुमा घुमा कर इस तरीके से स्प्रेड कर लिया है। फिर कह रही हूँ फ्रेंड्स, आप जैसा गार्निश करना चाहें उसे कर सकते हैं। फिर एक जार ले लेते हैं।
और उसमें डाल लेते हैं कुछ आइस क्यूब्स। और अब हम इसमें डाल लेते हैं जो हमने स्टार्टिंग में मिक्सचर बना कर रखा था कॉफ़ी और शक्कर का, वो इसमें दो चम्मच डाल लेते हैं। अब हमें क्या करना है, ओरियो बिस्किट ले लेंगे। यहाँ पर मैंने चार ओरियो बिस्किट ली है एक ग्लास कॉफ़ी बनाने के लिए। अगर आप ज़्यादा चाहें तो ज़्यादा भी ले सकते हैं, लेकिन चार सफिशिएंट है। इसे हम बारीक बारीक टुकड़ों में तोड़ लेते हैं और ब्लेंडर जार में डाल देते हैं। थोड़ी सी यहाँ पर हम डालेंगे आइसक्रीम जो कि थोड़ी पिघल चुकी है। अब हम इसमें डाल देते हैं बिल्कुल ठंडा दूध। यहाँ भी अगर आप चाहें तो वनीला आइसक्रीम की जगह पर चॉकलेट आइसक्रीम डाल सकते हैं, तो बिल्कुल ब्राउन कलर की कॉफ़ी बनकर रेडी होगी। अब हम इसे उसी तरीके से ब्लेंड कर लेते हैं कुछ कुछ सेकंड देकर। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, Oreo cold coffee भी बिल्कुल रेडी है। आप देख सकते हैं कितनी फ्रॉदी बनी है। अब हम इसे ग्लास में डाल लेते हैं। जो ग्लास हमने रेडी कर कर रखा था इसमें ये डाल लेते हैं। बहुत ही क्रीमी रिच बिल्कुल मार्केट जैसी कॉफ़ी का टेस्ट मिलेगा आपको। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसमें ना तो हमने कोई क्रीम यूज़ की है और ना ही दूध पाउडर यूज़ किया है। उसके बाद भी ये कितनी फ्रॉदी बनी है। तो फ्रेंड्स, मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइए कि इन तीनों में से सबसे ज़्यादा आपको कौन सी कॉफ़ी पसंद आई। थोड़ा सा हम डालेंगे चॉकलेट सिरप गार्निश करने के लिए और अब हम इसे ओरियो बिस्किट से गार्निश कर देते हैं। ये लीजिए, रेडी है हमारी Oreo cold coffee. उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लें। बेल आइकन ज़रूर दबाएं क्योंकि इससे जो भी मेरा वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.